गाइज इस वीडियो में हम लोग तीन ऐसी कंपनीज की बात करेंगे जो कि फ्राइडे को 20% प्रॉफिट में थी। ये तीनों की तीनों कंपनीज एनएसई में अवेलेबल नहीं है, ये बीएसई में अवेलेबल है। तो उसमें पहली कंपनी जो है बीएमडब्ल्यू इंडस्ट्रीज। अब ये कार बनाने वाली कंपनी नहीं है, ठीक है, ये स्टील के ढांचे बनाने वाली कंपनी है। ये क्या करती है हम लोग अभी देखेंगे। यहाँ पे अगर आप स्क्रीनर पे चेक करोगे ना तो ये 18.71% शो कर रहा है, प्राइस इसका 39.6 शो कर रहा है। लेकिन अगर आप जीरोधा वगैरह में चेक करोगे तो वहाँ पे आपको दिखेगा 20% का प्रॉफिट, ठीक है, एक दिन का, और इसका प्राइस दिखेगा 40.02। ओके, तो अभी हम लोग वही मान के चलेंगे जो जीरोधा शो कर रहा है। तो चलो पहले सबसे पहले ये देख लेते हैं कि ये करती क्या है। जैसा कि मैंने कहा BMW industries limited steel products बनाती है, ठीक है, जो स्टील के ढांचे वगैरह होती है ना वो बनाती है। और अगर इसके सप्लायर और, अ, कस्टमर चेक करोगे ना तो टाटा स्टील का नाम आएगा। तो आप सभी को पता है वैसे स्टील सेक्टर अगर चेक करोगे तो वो ऐसे up down up down up down चलता है, मीन्स साइक्लिकल स्टॉक होता है स्टील सेक्टर। लेकिन स्टील के जो प्रोडक्ट्स बनाते हैं ना, जैसे कि अपने A P L Apollo, Hariom pipes, तो इस तरह के जो stocks होते हैं वो इस तरह से चलते हैं, ठीक है। थोड़ा बहुत ऊपर जाते हैं, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, मतलब ऑल ओवर ऊपर ही जाते हैं, ठीक है। तो स्टील सेक्टर साइक्लिकल होता है, लेकिन स्टील के जो प्रोडक्ट्स बनाते हैं वो ज़्यादातर कंपनीज ऊपर जाती हैं। ओके, चलिए, तो अभी आपने देख लिया इसके कस्टमर कौन है, टाटा स्टील। तो टाटा के स्टील को लेके ये लोग उसे hot rolled material supplied by Tata Steel Limited, galvanise corrugated, पता नहीं क्या है ये, शीट्स बना के ये लोग टाटा शक्ति के नाम से बेचते हैं, ठीक है। तो टाटा का नाम जुड़ गया, शायद ये हो सकता है रीज़न कि लोग इसमें इंटरेस्टेड है। ओके, तो, अ, फंडामेंटल्स बाकी चेक कर लेते हैं, अभी सिर्फ टाटा के नाम से तो इसे ले नहीं सकते। तो चलिए इसके बाकी के फंडामेंटल्स चेक करते हैं। मार्केट कैप चेक करोगे तो हज़ार करोड़ से कम का है, आठ सौ इक्यानवे करोड़ है। Stock P E twenty point six है, industry P E seventeen point two है, मतलब, अ, इंडस्ट्री के पी ई से अभी ये महंगा चल रहा है। दूसरा आर ओ सी चेक करेंगे तो अच्छा नहीं है, आर ओ ई चेक करेंगे तो ये भी बहुत अच्छा नहीं है, अब अच्छा नहीं क्या, मेरे ख्याल से तो बकवास ही है, ठीक है। डेट अगर चेक करेंगे तो काफ़ी अच्छा खासा डेट इसके ऊपर है। डेट टू इक्विटी रेशियो अगर देखेंगे तो कम दिख रहा है, अ, लेकिन ये ऐसा क्यों दिख रहा है। कर्जा इसके ऊपर देखेंगे तो 250 करोड़ का कर्जा है। और प्रमोटर्स होल्डिंग देखेंगे तो काफ़ी अच्छी प्रमोटर्स की होल्डिंग है, 74% की। इसमें से इन्होंने कुछ भी गिरवी नहीं रखा है, फ्री कैश फ्लो थोड़ा बहुत है इनके पास। और कमाल की बात है, कंपनी डिविडेंड भी दे रही है, ठीक है, कंपनी ने डिविडेंड भी पास्ट में दिया है। तो ओवरऑल देखा जाए तो आर ओ सी और आर ओ ई छोड़ के बाकी सब कुछ इसमें अच्छा दिख रहा है। चलिए इसकी वैल्यूएशन चेक कर लेते हैं। मीडियन इसका अभी 14.3 पर है, मतलब यहाँ पर है। ओके, और इसकी अभी जो वैल्यू चल रही है वो 20.6 चल रही है, हमने देख लिया पिछले चार्ट में, राइट। तो ये अभी थोड़ा अपने वैल्यूएशन में महंगा चल रहा है। ओके, और इसके ई पी एस का चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे बहुत ख़राब था, फिर यहाँ पे ये अचानक से बढ़ गया, यहाँ तक बढ़ा 2022 तक, और उसके बाद फिर ये सडनली गिर गया और उसके बाद ये समझ नहीं आ रहा, ये ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है, कुछ खास नहीं दिख रहा मेरे हिसाब से, तो बकवास दिख रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओपीएम इसका चेक करेंगे तो ओपीएम 17 16 ऐसे करते हुए हल्का फुल्का बढ़ ही रहा है। ओके, तो ये अच्छा है। और इसके ईपीएस को चेक करेंगे तो 15 से बहुत ख़राब हुआ, फिर इससे थोड़ा सा ना के बराबर बढ़ा, फिर ख़राब हुआ, फिर यहाँ से और ख़राब हुआ, फिर और ख़राब हुआ। मतलब अब यहाँ से तो इतना बढ़ना ही था ऑब्वियसली, इतना ख़राब हुआ है तो इससे ज़्यादा क्या ही ख़राब होगा। और इससे भी कुछ ज़्यादा नहीं बढ़ा है। ईपीएस तो बहुत ही बेकार है जो कि यहाँ पे दिखता है, ठीक है। प्रॉफिट ग्रोथ सारे माइनस में, सी ए जी आर आप चेक करेंगे तो अच्छा दिख रहा है, मुझे इंटरेस्टिंग ये नहीं दिख रहा। बैलेंस शीट चेक करेंगे तो रिजर्व्स इनके नहीं अच्छे नहीं है, रिजर्व्स बेकार है। ओके, बोरोइंग्स अगर आप देखेंगे, बोरोइंग्स हमने देखे थे, इनके 250 करोड़ के आसपास बोरोइंग्स है, तो इनके बोरोइंग्स तो कम हो रहे हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है, ये ख़राब है। और फिक्स्ड एसेट्स अगर चेक करेंगे तो फिक्स्ड एसेट भी कम हो रहे हैं, तो ये भी ख़राब है, तो इसे वन ही मिलेगा। I am sorry, out of three. Share holding pattern check करेंगे तो प्रमोटर्स इसमें अपना स्टेक बढ़ा रहे हैं, ये अच्छी चीज़ है। डीआईआई देखेंगे तो डीआईआई इसमें बीच में आए थे, फिर इन्होंने यहाँ पे जून 2020 में हैवी सेलिंग कर दी। डिटेल में अगर आप चेक करेंगे तो ये सारे इसमें म्यूचुअल फंड वाले थे जिन्होंने अपनी सेलिंग एक साथ कर दी यहाँ पे, ठीक है। तो इसकी कोई न्यूज़ होगी मुझे लगता है, या तो इनको इंटरनल न्यूज़ मिली होगी, पता नहीं, तो सबने एक साथ बेचा है। लेकिन ये भी हो सकता है कि किसी किसी का टेन्योर रहता है, ठीक है, तो सबने शुरुआत एक साथ किया इसी साल में और बेचा भी इसी साल में, तो वो भी हो सकता है कि इनका टेन्योर ख़त्म हो गया हो। तो म्यूचुअल फंड किसी स्टॉक को बहुत ज़्यादा होल्ड नहीं कर सकते, उनको बेचना भी रहता है, प्लस प्रॉफिट भी देना रहता है। बहुत सारे रीजंस होते हैं किसी शेयर को ख़रीदने या बेचने का, ठीक है, म्यूचुअल फंड को। और आगे अगर पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास ये 29.92 मतलब लगभग 30 परसेंट के आसपास था, और फिर इन्होंने सडनली सडनली बहुत कम कर दिया, यहाँ पे तो बहुत ही कम हो गया है ना। फिर यहाँ पे सडनली जंप आया है, अब ये जंप क्यों आया है पता नहीं, आ, मार्केट में कुछ न्यूज़ आई होगी या टाटा वाटा का कुछ स्टोरी आई होगी, तो उसकी वजह से शायद ये बढ़ा होगा। लेकिन देखिए टेक्निकली तो हम लोग अभी चेक कर लेंगे, लेकिन फंडामेंटली ये उतना मुझे इम्प्रेस नहीं कर पाई, ठीक है। तो मैं इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करूँगा, पर्सनली मैं नहीं करूँगा, लेकिन फिर भी मैं इसके लेवल्स ज़रूर आपको बता दूँगा, क्योंकि ये कंपनी किस में है, स्टील के प्रोडक्ट्स बनाने के बिजनेस में है, तो हो सकता है, चांसेस है कि ये कंपनी बहुत अच्छी खासी ग्रो हो जाए। देखिए इसका कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट या एनुअल नेट प्रॉफिट का चार्ट है, ये देखने की कोई ज़रूरत तो नहीं है क्योंकि हमने पहले देख लिया था इसके ईपीएस, राइट। तो फिर भी आपके नॉलेज के लिए दिखा देता हूँ कि ये यहाँ से यहाँ तक तो तबाही है, ओके, और यहाँ से ये इतना गिर गया था कि यहाँ से तो इसको उठना ही था, अब ये यहाँ पे भी उठा हुआ है। मीन्स देखिए पिछले बार से इसका रिजल्ट अभी तक अच्छा है, इसमें एक क्वार्टर ऐड होना बाकी भी है। I am sorry, bar bar cross ही लग जा रहा है, ठीक है। तो इसमें एक क्वार्टर ऐड होना बाकी है, तो ये यहाँ से और ऊपर दिखेगा जब एनुअल इसका ग्रोथ देखेंगे, एनुअल नेट प्रॉफिट का ग्रोथ देखेंगे, तो अप्रैल में जब इसका रिजल्ट आएगा, अप्रैल मई में, तो वो पिछली बार से अच्छा खासा राइज दिखाएगा, ठीक है। एक ही शर्त में ये अमाउंट पिछले साल से कम हो सकता है अगर इस तरह का ही कोई लॉस इसके लास्ट क्वार्टर में आ गया तो, तब ये यहाँ से कम हो जाएगा। ओके, तो सिचुएशन मैंने बता दी। अब चलिए इसके चार्ट पे चलते हैं। अब देखिए, ये जो इस महीने का आपको कैंडल दिख रहा है ना, इस महीने में 22.39% का ग्रोथ ऑलरेडी कंपनी दिखा चुकी है, जिसमें से 20% फ्राइडे को ही आ गया था। ओके, तो बाकी का जो 2.39% का ग्रोथ दिखाया वो बाकी के दिनों में था, मतलब मार्च में ऊपर नीचे ऊपर नीचे जो भी इसने किया वो 2.39% ही था, 2.39% ही था, ठीक है। तो अभी इसका प्राइस चल रहा है 40.02। अभी क्या इसमें स्कोप बाकी है और ऊपर जाने का, क्या इसमें स्विंग ट्रेडिंग की जा सकती है? देखिए, एक तो ये टेक्निकल देखने से ऐसा लग रहा है कि ये ऊपर के ट्रेंड में है, राइट। ये ऊपर के ट्रेंड में तो अभी फ़िलहाल दिख रहा है मुझे, लॉन्ग टर्म के लिए भी दिख रहा है, लेकिन फंडामेंटल अगर सपोर्ट नहीं करते तो मैं लॉन्ग टर्म के लिए उस कंपनी को नहीं मानता। तो रेगुलर प्रॉफिट इसमें नहीं दिखा रहा, दिखा रहा, बस सी ए जी आर एक था जो ठीक ठाक था, बाकी और कुछ भी इसमें नेगेटिव था, सब कुछ नेगेटिव था। प्रॉफिट्स हमने चेक कर लिए थे, राइट। तो लॉन्ग टर्म के लिए तो इन्वेस्टमेंट इसमें मैं नहीं कर सकता, तो लॉन्ग टर्म में नहीं कर सकता तो मैं स्विंग ट्रेडिंग तो करता ही नहीं, है ना। तो मैं इससे बाहर हूँ। बाकी अगर आप इसमें स्विंग ट्रेडिंग देखना चाहते हैं या अगर आपको लगता है कि इसमें लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, ये अप ट्रेंड में चल रहा है, तो मेरा सजेशन होगा कि इसे इस प्राइस पे ना लिया जाए। क्यों ना लिया जाए? बिकॉज अगर आप इसका वन डे का चार्ट देखेंगे तो देखिए, मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ और नीचे ले आता हूँ। ये देखिए, ये है इसका लास्ट डे का कैंडल, ठीक है। तो ये जो आपको बॉलिंजर दिख रहा है ना, मैंने आपको बताया था कि अगर ये ऊपर तोड़ दे कैंडल तो ये ओवर वैल्यूड हो जाता है, अगर ये नीचे तोड़ दे तो अंडर वैल्यूड हो जाता है। तो आपने देखा यहाँ पे ये नीचे तोड़ता रहा, तोड़ता रहा, तोड़ता रहा और एक दिन सडनली गैप अप से ओपन हुआ और फिर उसके बाद ऊपर ही चल रहा है। तो चांसेस है कि ये आगे एक और ग्रीन कैंडल यहीं कहीं बनाता रहे, ठीक है, यहाँ पे कैंडल बना सकता है, लेकिन इसके चांसेस गिरने के ज़्यादा हैं अब। तो अगर आप स्विंग ट्रेडिंग सोच रहे हैं तो ये यहाँ से पक्का गिरेगा। इवन अगर आप लॉन्ग टर्म भी सोच रहे हैं तो भी ये पॉइंट मुझे सही नहीं लगता इसे बाय करने का। गाइज, ये एक लर्निंग है जो कि सिर्फ इस स्टॉक के लिए नहीं है, किसी भी स्टॉक में आप ये चीज़ इंप्लीमेंट करेंगे तो आपके लॉसेस कम रहेंगे। अगर आप इसे यहाँ यहाँ बाय करोगे ना तो आपके लॉसेस के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, लेकिन वहीं आप अगर इसे यहाँ बाय करोगे, यहाँ बाय करोगे तो आपके गेन के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। और इसी में अगर फंडामेंटल अगर स्ट्रांग मिल गया तो ये बॉटम पे बाय करने के बाद पक्का आपको इस तरह का ही ग्रोथ देगा। मेरी बात समझ में आ रही है? बहुत ईजिली समझा रहा हूँ मैं। ऊपर में नहीं लेना है, नीचे में लेना है। ओके, चलिए वापस इसको मंथली का चार्ट बनाते हैं। अब देखिए मंथली वाले में भी जब ये यहाँ पर टच होगा ना, अभी जैसे यहाँ इतना गैप बाकी है, तो हो सकता है धीरे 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 ये यहाँ तक आ जाए। कहाँ तक? 45 के आसपास तक। लेकिन वहाँ से फिर क्या होगा, वही होगा जो यहाँ पे हुआ, गिरेगा गिरेगा, ठीक है। तो जब ये हर जगह गिरता है तो ये यहाँ पर भी गिरेगा ही। तो अगर पाँच रुपये के लिए आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना है तो भी अभी मेरे हिसाब से वो सही टाइम नहीं है। कम से कम इसको थोड़ा गिरने दो यहाँ कहीं पर, तब आप इसमें स्विंग ट्रेडिंग के लिए आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो और यहाँ पे बेच सकते हो, 45, 48 के आसपास बेच सकते हो, ठीक है, जब ये बॉलिंजर से बाहर चला जाए।
और अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए investment करना है और आप चाहते हो कि इसे बहुत ही ज़्यादा बॉटम में लेना है, तो इसमें पहला जो लेवल बनेगा वो बनेगा ट्वेंटी फोर रुपीज़ का, दूसरा जो लेवल बनेगा वो बनेगा ट्वेंटी रुपीज़ का, और तीसरा लेवल है दस रुपये का। ये मैंने investment कैसे करना है वो तो मैंने आपको बताया है। अगर आप इसमें सौ रुपये डालना चाहते हो तो पच्चीस रुपये आप डालो, फिर पच्चीस रुपये सेकेंड लेवल पे और बाकी के पचास रुपये, बाकी के पचास रुपये तीसरे लेवल पे। तो ये आपके पूरे investment हो जाएंगे जो भी आप अमाउंट इसमें डालना चाहते हो। तो उसका पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट और पचास परसेंट। मैं हर वीडियो में ये बताता हूँ, लेकिन हो सकता है कुछ नए व्यूअर्स हों इसलिए मैं दोबारा बता रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए इसके लेवल्स हो गए, आगे बढ़ते हैं। दूसरी कंपनी है धन लक्ष्मी फैब्रिक लिमिटेड। यहाँ पे देख सकते हैं twenty percent rise, fifty nine rupees price चल रहा है। अब इसके नाम में लिखा हुआ है फैब्रिक, तो ये कंपनी क्या करती होगी, फैब्रिक बनाती होगी, राइट। लेकिन ये थोड़ा बहुत पावर जनरेशन भी करती है, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो नाइनटीन एटी में इनकॉर्पोरेट हुई थी। ओवरऑल देखा जाए तो फैब्रिक और यार्न बनाती है। लोकेशन देखेंगे तो डोंबिवली, और ये कोई लोकेशन है मैं प्रोनाउंस नहीं कर पाऊंगा, ये यहाँ पे कहीं पे इनके लोकेशंस है। और कंपनी ने विंड टरबाइन भी इंस्टॉल किया हुआ है कहीं कहीं, ठीक है। तो ये जो पावर जनरेशन वाला है ये छोटे लेवल पे होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेवेन्यू ब्रेकअप में कि फैब्रिक और यार्न से ये forty seven point six six percent कमाती है, फैब्रिक मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग करके फिफ्टी वन परसेंट कमाती है, और विंड से वन परसेंट भी नहीं कमाती, ठीक है। तो ये बहुत छोटा अमाउंट इनका पावर जनरेशन से आता है। तो चलिए वापस फंडामेंटल पे चलते हैं। मार्केट कैप देखेंगे तो फिफ्टी करोड़ का है, सौ करोड़ भी नहीं। मैं तो इसको यहीं पे निकाल दूंगा, ठीक है। मैं तो इसे कंसिडर कर ही नहीं सकता। ये इतनी risky कंपनी है, कभी भी कोई भी इसे खरीद लेगा या कभी भी कोई भी इसे बर्बाद कर देगा। कोई थोड़ी सी खुन्नस हुई तो ये बर्बाद हो जाएगी। तो कंपनी नाइनटीन एटी में बनी है और अभी तक इसका मार्केट कैप इतना है। मेरे लिए तो ये इतना ही काफ़ी है कि ये कंपनी किस तरह से ग्रो हुई है पता नहीं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आर ओ सी देखिए बहुत ही बेकार है, आर ओ ई उससे भी ज़्यादा बेकार है। मुझे तो मन कर रहा है मैं यहीं पे इसे छोड़ दूँ, ठीक है, मैं इससे आगे डिस्कशन ना करूँ। चलिए देखते हैं और कुछ डेट देखेंगे। डेट भी इन्होंने लिया हुआ है, प्रमोटर्स होल्डिंग बहुत ज़्यादा है, जो भी इनके मालिक होंगे उन्होंने रखा हुआ है इसे, बहुत ही ज़्यादा अच्छी होल्डिंग बना के रखी हुई है। फ्री कैश फ्लो भी इनके पास रखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसकी वैल्यूएशन देखेंगे तो एट पॉइंट टू है, इसका मीडियन जो कि यहाँ पर है, लेकिन इसकी वैल्यूएशन थर्टी टू के आसपास है, तो बहुत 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 ज़्यादा महंगा है अभी, ठीक है। वैल्यूएशन देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा महंगा है। क्यों? क्योंकि आप ये देख सकते हैं टावर्स, गिरते हुए टावर्स, गिरते हुए टावर्स, गिरते हुए टावर्स, और ये छोटे से मिनिमलिस्टिक टावर्स। तो कंपनी कहीं से भी अच्छी नहीं दिख रही। प्रॉफिट ग्रोथ चेक करेंगे तो दस साल पहले जिसने इन्वेस्ट किया होगा उसमें सिक्स परसेंट का उनको प्रॉफिट हुआ होगा, है ना, तो बहुत ही अमीर हो गए होंगे वो, राइट। चलिए मजाक बाद में, आ, ये minus twenty nine, minus fifty three आप देख सकते हैं। लास्ट ट्वेल्व मंथ्स में खाली इसने फोर सेवेंटी एट परसेंट का प्रॉफिट कमाया है, ठीक है। सी ए जी आर देखेंगे तो रेस्पेक्टेड सी ए जी आर है, ठीक ठाक है। बैलेंस शीट देखेंगे, रिजर्व्स इनके पास ट्वेंटी फाइव से फोर्टी सिक्स हो गए, अच्छी बात है। बोरोइंग्स देखेंगे तो बारह से सोलह हो गए।
ठीक है। फिक्स्ड एसेट देखेंगे तो सत्ताईस से उन्नीस हो गया, तो ये कम हो गया, ठीक है। तो इसे टू आउट ऑफ थ्री मिल जाएगा। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो प्रमोटर्स ने seventy three point one two रखा था, यहाँ पे इन्होंने बढ़ा लिया। पब्लिक के पास देखेंगे तो छब्बीस पॉइंट अट्ठासी था, जिसे पब्लिक ने कम कर दिया। तो पब्लिक से ले लिया किसने, प्रमोटर ने। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिविडेंड ये 2008 में इन्होंने लास्ट टाइम दिया था पचास पैसे का, उसके बाद इसमें कोई डिविडेंड नहीं आया। चलिए इसका कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट भी देख लेते हैं। देखने से ये BMW वाले से तो ख़राब नहीं दिख रहा, ठीक है, उससे बेटर दिख रहा है क्योंकि इसमें लॉसेज एटलीस्ट नहीं है बहुत ज़्यादा। तो प्रेशर अगर किसी टाइम आया तो ये कंपनी लॉसेज नहीं देगी, इस बात की उम्मीद हम लोग कर सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो ये एनुअल इसका नेट प्रॉफिट का चार्ट है जिसमें बिल्कुल ही सर्टेनिटी कुछ नहीं है, मतलब आप बोल नहीं सकते कि ये आगे क्या करने वाला है, ठीक है। तो अभी यहाँ से जैसे ये गिर गया, हो सकता है यहाँ पे ये थोड़ा बहुत बढ़ के ईयरली अगले साल बहुत पूरा गिर जाए, तो आपका पैसा बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा इसका कोई गारंटी नहीं है। ओके, देखिए अब फिर भी इतना सब कुछ देखने के बाद भी अगर आपको लगता है कि इसमें इन्वेस्टमेंट करना ही है आपको, देखिए इसके रिसेंट अगर न्यूज़ देखेंगे तो Dhanlaxmi fabric to carry out major structural renovation at Dombivli unit. तो जो इनका मेन यूनिट है ना, जो इनका मेन फैक्ट्री है, वहाँ पे ये बहुत बड़ी रिनोवेशन करने वाले हैं। तो हो सकता है कि वो रीज़न हो जिस वजह से ये इतनी बड़ी जंप दिखा रहा है, ट्वेंटी परसेंट ये ऊपर गया है ना, ये हो सकता है, मैं ये ऐसा है वो नहीं बोल रहा, लेकिन हो सकता है, रीज़न ये हो सकता है क्योंकि लोग penny stock ढूंढते ही रहते हैं और इस तरह के सस्ते सौ रुपये के अंदर वाले स्टॉक बहुत ज़्यादा ढूंढते रहते हैं, और उसमें छोटी सी भी साइन अगर मिल जाए ना लोगों को कि प्रॉफिट हो सकता है इसमें, तो लोग बहुत पैसा लगा देते हैं। तो वो पूरी की पूरी गैम्बलिंग है, पूरा का पूरा सट्टा है, ठीक है। लोग अपने पैसे पूरे लगा रहे हैं कि डूबे तो पूरे डूबे और बने तो बहुत ज़्यादा बने। तो अगर इस तरह की माइंडसेट आप रखते हैं तो आप इसमें एंटर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं स्कोप तो इसमें अभी है काफ़ी ज़्यादा, तो ये सौ रुपये के ऊपर जा सकता है। कितने दिन में जाएगा, कितने साल में जाएगा, कोई नहीं बोल सकता। तो अभी न्यूज़ अच्छी है तो आप इसमें जा सकते हैं। अगर पिछले साल से इसका प्रॉफिट चेक करेंगे तो वो भी ज़्यादा है, तो आप वो भी कंसिडर करके जा सकते हैं। तो ये डिसीजन आपका है, मैं इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करूँगा। तो अगर इसमें इन्वेस्टमेंट करना है तो एक आइडियल लेवल कौन सा होगा? देखिए अभी अगर ये न्यूज़ कंटिन्यू रही और इसमें कंटिन्यू मार्केट में इसमें अच्छी न्यूज़ आती है तो ये यहाँ से पलटने के चांसेस तो थोड़े कम है। लेकिन अगर मैं नया होता और इसमें इन्वेस्टमेंट करना होता मुझे, तो पच्चीस रुपये के अगर ये नीचे चला जाता ना तो मैं इस, इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करता। लेकिन अगर ये पलट के पच्चीस रुपये तक आता, ठीक है, पच्चीस रुपये बीस रुपये मान लो, कहीं भी बीस पच्चीस रुपये के रेंज में आता और वहाँ से अगर एक अच्छी खासी इसी तरह की ट्वेंटी परसेंट की बाइंग दिखाता ना, ट्वेंटी परसेंट टेन परसेंट जो भी अच्छी खासी वॉल्यूम दिखाता, तो वहाँ पे मैं एक छोटा मोटा अमाउंट डाल सकता था। तो बीस रुपये से पच्चीस रुपये के आसपास में इसमें एक लेवल बन सकता है। उसके नीचे कौन सा लेवल बनेगा? कोई नहीं, उसके नीचे कोई लेवल नहीं है, उसके नीचे मौत है इसकी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गाइस इस वीडियो की लास्ट कंपनी जिसने 20% फ्राइडे को ग्रोथ दिखाई थी वो है S R G securities finance limited. यहाँ देख सकते हैं 20% ऊपर और प्राइस कितना है, सिर्फ चौदह पॉइंट सात रुपये। पॉइंट बताना पड़ता है गाइस क्योंकि पॉइंट पॉइंट से ना इसमें करोड़ों के ऊपर नीचे हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए एक एक पैसा इसमें इंपॉर्टेंट है।
अभी कंपनी करती क्या है, देखिए फाइनेंस नाम है तो फाइनेंस करती होगी ऑब्वियसली, और टीयर टू टीयर थ्री सिटीज़ जो होती हैं, छोटी सिटीज़, वो उसमें आ, मतलब मिड लेवल की सिटीज़, उन सब में ये फाइनेंस प्रोवाइड करती हैं। किस चीज़ में ये प्रोवाइड करती हैं? Vehicle finance, construction finance, mining finance वगैरह वगैरह, ठीक है। ज़्यादा इसमें डीप में नहीं जाएंगे। मार्केट कैप देखिए दस करोड़ भी नहीं है, तो हम लोग तो ये पिछली कंपनी से भी कम का इसका मार्केट कैप है। और रोस देखेंगे आर ओ सी ई तो बहुत बेकार है, आर ओ ई देखेंगे तो उससे भी बेकार है। डेट इनके ऊपर कुछ नहीं है, डेट फ्री कंपनी है, ओके। फेस वैल्यू दस हो रखा है, अब पता नहीं इसको स्प्लिट करेंगे या क्या करेंगे, छोड़िए जाने दीजिए। प्रमोटर्स होल्डिंग अच्छी खासी sixty three point three percent है इनके पास, जिसमें से इन्होंने कुछ भी गिरवी नहीं रखा है। यहाँ पे एक चीज़ आप चेक करेंगे तो ये मेरा एक अलर्ट है जिसमें ये मालूम चलता है कि इनका जो डेट है वो कम हुआ है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। अब गाइस इसका वैल्यूएशन चेक करेंगे तो थर्टी पॉइंट फाइव का इसका मीडियन है जो कि यहाँ पर है, और इसकी वैल्यूएशन अंडर वैल्यूड चल रही है ट्वेंटी पॉइंट वन पे। तो अगर ये लेना रहता तो ये अभी अंडर वैल्यू जोन में है, ओके। और इसका ई पी एस का चार्ट आप देखोगे तो ये ऊपर जा रहा है, ठीक है, लेकिन कब तक, जो जनवरी अट्ठारह तक। तो जनवरी अट्ठारह पे अगर मुझे ये डिसाइड करना होता कि इसे लेना है या नहीं, तो मैं शायद इसे कंसिडर कर पाता इस चार्ट को देख के, ई पी एस के चार्ट को देख के। लेकिन वहाँ से इसमें देखिए फॉल आया, फिर ये एक उछाल आया, फिर फॉल आया, फिर उछाल आया, फिर फॉल आया, तो ये यहाँ से इनकन्सिस्टेंट हो गया। अभी इसमें कोई श्योरिटी नहीं है कि ये क्या करेगा। और एक ख़राब चीज़, इसका ओ पी एम अगर आप चेक करेंगे तो देखिए sixty percent, seventy four percent, sixty eight percent, ये तो ठीक है, लेकिन यहाँ से ये आप देखेंगे तो ट्वेंटी नाइन परसेंट, मतलब काम भी इनके पास नहीं है, काम कम होते जा रहा है इनका, ठीक है। पहले काम था लेकिन फिर काम बहुत कम हो गया इनके पास। ये भी रीज़न हो सकता है कि इसका ई पी एस का चार्ट ऊपर जाके फिर अब इनकन्सिस्टेंट दिखा रहा है ऐसे ऐसे। प्रॉफिट ग्रोथ चेक करेंगे तो बेकार है, सी ए जी आर चेक करेंगे तो बहुत बेकार है। बैलेंस शीट में रिजर्व्स इनके बढ़ रहे हैं, ठीक है, और बोरोविंग्स आप इनके देखेंगे तो यहाँ पे ज़ीरो कर दिया इन्होंने। अच्छा, इनके पास बोरोविंग्स थी, देखिए डेट था इनके पास, ठीक है, तो इन्होंने डेट ज़ीरो किया है अभी, तो ये एक अच्छी चीज़ है। और फिक्स्ड एसेट आप चेक करेंगे तो फिक्स्ड एसेट भी इनके कम हो रहे हैं, तो इन्हें टू आउट ऑफ थ्री मिल जाएगा। प्रमोटर्स की होल्डिंग चेक करेंगे तो 57 परसेंट से इन्होंने बढ़ा के यहाँ पे 2020 कोविड के बाद इन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ा ली और फिर और दोबारा बढ़ा ली, तो 63.33 इनके पास होल्डिंग अभी है। पब्लिक इसमें 42 परसेंट पहले था और अभी 36 परसेंट है, तो यहाँ से शिफ्ट होके वापस प्रमोटर के पास थोड़ी होल्डिंग चली गई है। चलिए इसका नेट प्रॉफिट देख लेते हैं। ये एनुअल प्रॉफिट का चार्ट है और आप देख सकते हैं अगर ये यहाँ तक हम लोग देखते ना 2019 तक, तो क्या कमाल की इसमें ग्रोथ दिख रही थी। देख रहे हो चार्ट कैसा ऊपर जाते जा रहा है, भले पॉइंट्स में जा रहा है, छोटे छोटे पॉइंट्स में ही जा रहा है, लेकिन कितना अच्छा चार्ट दिख रहा था। फिर यहाँ पे इसने गिरावट दिखाई, फिर उठा, फिर यहाँ पे फिर अभी नीचे चल रहा है। तो यहाँ पे एक क्वार्टर ऐड होना बाकी है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि उसके बाद भी ये बहुत अच्छा दिखने वाला है, ठीक है। तो ये कंपनी अब अच्छी नहीं रही इन्वेस्टमेंट करने के लिए, ख़ास तौर पे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने के लिए। ये मेरा मेरा ख्याल है, ओके, मैं आपको नहीं बोल रहा कि आपको क्या करना है, लेकिन मेरा ख्याल ये है।
अब देखिए इसका चार्ट तो समझ में आने वाला थोड़ा मुश्किल है, ओके, तो ये समझ में आएगा नहीं बहुत ज़्यादा, लेकिन इससे ये मालूम चल रहा है कि ये गिरा तो बहुत बुरा है, ठीक है, गैप डाउन के साथ साथ गिरा है, बहुत ज़्यादा गैप डाउन्स में, ओके। तो अगर आपके मन में आ रहा है कि आपको इसको इन्वेस्टमेंट करना ही है, पैसे इसमें डालने ही हैं, रिस्क आपको लेना है, ठीक है, प्रीवियस ग्रोथ देके या जो भी रीज़न हो, तो ये ही वो लेवल है जहाँ पे आप डिसाइड कर सकते हैं। अगर यहाँ से बहुत बड़ी बाइंग आई तो पता नहीं आपको कब चांस मिलेगा, लेकिन देखिए इसमें सर्किट्स लगते हैं तो अपर सर्किट्स लगते जाते हैं। अभी अगर ट्वेंटी परसेंट ये ऊपर चला गया और अगले दिन भी ऐसा ही कुछ होने वाला है तो ये आपको ऐसे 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 जाता हुआ दिखेगा, लेकिन आपकी बाइंग जो है ट्रिगर नहीं होगी। मतलब आप बाइंग तो लगा दोगे लेकिन ये शेयर्स आपको मिलेंगे ही नहीं, तो ये चांसेस है। तो अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो यहीं पे लो, और नहीं अगर आप मेरी तरह ही छोटे मोटे प्रॉफिट से काम चलाना चाहते हो तो जो कंसिस्टेंट कंपाउंडर कंपनीज़ के वीडियोस मैं बनाते रहता हूँ उनको देखो, उनमें जाके सीखो कि कंसिस्टेंट कंपाउंडर कैसे देखते हैं, इन्वेस्टमेंट के लेवल्स कैसे देखते हैं, ठीक है, बाइंग लेवल्स क्या हैं, ये मैं वीडियोस बनाते रहता हूँ। तो कंसिस्टेंट कंपाउंडर कंपनीज़ क्या है, बढ़ेगी तो दो परसेंट, तीन परसेंट, वन परसेंट ऐसे करके बढ़ेगी, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको पैसे कमा के देगी। लेकिन इस तरह की कंपनीज आपको इस तरह, इस तरह, इस तरह, इस तरह, इस तरह ऐसे करके मिलेगी। तो बेस अगर आपने पता कर लिया तो आप शॉर्ट टर्म में कुछ बना लोगे, और अगर कहीं आपने गड़बड़ी में यहाँ पे बाय कर लिया तो यहाँ से डूब जाओगे, तो रिस्क रहता है। तो आप जैसे भी इन्वेस्टर हो आप उस तरह से डिसीजन लो, लेकिन पैसे संभाल के इन्वेस्टमेंट करो। कुछ क्वेश्चंस अगर आपके रह गए हैं तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो, मैं उसका जवाब पक्का दूंगा, हंड्रेड परसेंट दूंगा। और आगे आने वाले वीडियोस का अगर आप अलर्ट पाना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तो जैसे ही मैं नेक्स्ट टाइम वीडियो डालूंगा आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।